प्यारे बच्चों, आइए इस वीडियो में हम देखेंगे Class 10th का मैथ का ये पहला चैप्टर है जिसका नाम है वास्तविक संख्याएँ। इस चैप्टर से जितने भी आपके बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं उन सभी प्रश्नों के ऊपर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक से प्रैक्टिस कर लीजिए।
जीरो दशमलव सिक्स पे देखिए एक हल्का सा एक रेखा है, परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त कीजिए। यहाँ पर जो छः के ऊपर एक जो रेखा खींची हुई तो वो क्या है कि वो पुनरावृत्ति हो रही है, बार बार वो छः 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 चलते रहेगा। तो देखिए हम उसको मान लेते हैं कि x बराबर शून्य दशमलव छः है ना, और ऊपर पर एक थोड़ा सा एक रेखा दे देंगे जहाँ छः की पुनरावृत्ति हो रही है, यानी कि बराबर वो छः छः चलते रहेगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है इसलिए x बराबर शून्य दशमलव छः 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 ये चलता रहेगा। तो अब दोनों पक्षों में दस से गुना करने पर, क्योंकि जितना के ऊपर ये पुनरावृत्ति होगी तो एक के ऊपर होगी तो दस पे दस करना है, दो के ऊपर होगा तो सौ, सौ से करना है, दोनों पक्षों में गुना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ था x बराबर शून्य दशमलव सिक्स सिक्स सिक्स, ठीक है। इसके बाद ये चीज़ें चलती रहेगी। तो दोनों पक्षों में दस से गुना कर रहे हैं तो इधर देखिए था आपका x, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ तो दस से गुना कर दिया और इधर में भी जो था आपका मान इसको भी दस से गुना कर दिए, ठीक है। चलिए जब इसको गुना करेंगे तो ये हो जाएगा दस एक्स और इसको गुना करेंगे तो हो जाएगा छः दशमलव छः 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 और डॉट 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 ये चलते रहेगा। फिर आगे देखिए यहाँ पे आपका हल होकर के आएगा दस एक्स और इसको जब आप इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हो कि छः प्लस शून्य दशमलव छः छः छः, उसके बाद दस एक्स। अब बात उठती है कि ये छः का छः हो गया, लेकिन यहाँ पे जो है सो इतना का मान जो है सो ये एक्स कैसे आया, ठीक है। तो देखिए मैं आपको थोड़ा ऊपर लेकर के चलता हूँ, है ना। ये यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इसका जो मान एक्स आया है वो ये यहाँ पर देख लीजिए कि इतना का मान क्या हम यहाँ रखे हैं एक्स, तो बस इतना का मान हम यहाँ पर एक्स रख लिए, ठीक है ना। और उसके बाद देखिए अब फिर क्या होगा कि ये दस एक्स है तो एक्स इधर आ गया तो प्लस था माइनस में आ गया तो नौ एक्स हुआ और बराबर हो गया छः, तो एक्स बराबर हो जाएगा छः बटे नौ। इसको जब हम कटाएंगे तो तीन तिया नौ और तीन दूना छः, ठीक है। तो इस प्रकार से आ गया एक्स बराबर दो बटे तीन, ठीक है। तो अतः हम कह सकते हैं जो आपका मान दिया हुआ था इस ये जो है सो एक परिमेय संख्या का रूप कितना होगा, इतना होगा, ठीक है। चलिए तो देखिए अगला प्रश्न आपके सामने है कि अभाज्य गुणनखंड द्वारा पाँच सौ दस और बिरानवे का नौ सौ तथा लौ सौ ज्ञात करें, ठीक है। तो आप क्या करोगे, पहले जनरली आपको जैसा लौ सौ निकालते हो वैसा निकाल देना है और उसके बाद जैसे फिर यहाँ पे इससे थोड़ा सा आपको सहयोग मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर कहा रहा है कि पाँच सौ दस का अभाज्य गुणनखंड जो आपका आया है यहाँ पे उसी को हम यहाँ पर लिखे हैं, तो दो गुने तीन गुने सत्रह और गुने एक, है ना। और फिर बिरानवे का गुणनखंड देखिए आपके सामने यहाँ नीचे निकला हुआ है, है ना। ये एलसीएम निकाल दोगे और इसके बाद जैसे यहाँ पर आपको रख देना है, ठीक है ना। अब सवाल ये उठता है कि मौसो कैसे निकालेंगे, तो देखिए मौसो निकालने का यही फंडा है कि जो तीन दोनों में मिले, ठीक है ना। जैसे देखिए दो दो मिल रहा है तो यहाँ दो लिख दिए। अब देखिए यहाँ दो है लेकिन ऊपर दो नहीं है, ठीक है। तेईस है लेकिन ऊपर तेईस नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ भी एक है तो यहाँ भी एक है, तो एक लिख दिए। अब इन दोनों को आप क्या करोगे, गुना करोगे तो कितना आएगा दो, तो मौसो बराबर कितना हो गया दो। अब लौसो कैसे निकालते हैं, चलिए इसको भी देख लेते हैं। लौसो का जो फंडा है वो क्या है कि देखिए यहाँ पर दो है तो यहाँ भी दो है, लेकिन यहाँ पर दो यहाँ तीन बार लिखा गया है, सॉरी यहाँ पे दो बार लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पे कितने बार लिखा गया है, दो बार लिखा गया है। तो आप क्या करोगे, कि आपको देखना है कि जो संख्या दोनों में मिल रहा है परंतु किसी में वो सबसे अधिकतम बार लिखी गई है तो आपको वही लिखना है, है ना। जैसे यहाँ दो एक बार लिखा हुआ तो इसको हम नहीं लिखेंगे, यहाँ दो दो बार लिखा हुआ है तो हम उसको लिख लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर तीन है लेकिन यहाँ तीन नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जो शेष जो बच रहा है आपका, अगर दोनों में ना भी मिले तो भी आपको लिखना है, ठीक है। जैसे देखिए पाँच नहीं मिल रहा है इसमें, है ना, सेकंड वाला में तो फिर भी पाँच लिख लिए, सत्रह नहीं मिल रहा है फिर भी लिख लिए, है ना। यहाँ पर देखिए तेईस है, तेईस ऊपर में नहीं मिल रहा है फिर भी तेईस लिख लिए, ठीक है ना। और जब आप इसको गुना करोगे सबको तो आपका आएगा तेईस हज़ार चार सौ साठ, ठीक है। तो यह हो गया आपका लॉसो का आंसर, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आपको ये चीज़ें समझ में आ चुका होगा। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्नों पर। अगला प्रश्न आपके सामने है, ये देखिए अगला प्रश्न है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम के प्रयोग से देखिए आठ सौ सड़सठ है और दो सौ पचपन का मौसो ज्ञात करें, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ यूक्लिड के विभाजन एल्गोरिदम ए बराबर बी क्यू प्लस आर, तो जहाँ बड़ा संख्या आपका क्या है, बड़ा पूर्णांक ए बराबर कितना है आठ सौ सड़सठ है ना, और तथा छोटा पूर्णांक बी बराबर कितना है दो सौ पचपन, ठीक। चलिए देखिए अब क्या करना है आपको, ये देखिए मौसो ज्ञात करने के लिए जनरली यहाँ पे क्या करोगे, जब एग्जाम में जब करोगे तो यहाँ पे आपको नहीं करना है, ये तो हम आपको समझाने के लिए यहाँ पे दिखा दे रहे हैं। आपको पीछे रफ पेपर मिलता है वहाँ पे आप इसको करोगे और आपको सीधा जो है आपको क्या करना है, भाग एल्गोरिदम का जो सूत्र है यूक्लिड विभाजन का, ये ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये सूत्र पर आपको यहाँ पे दर्शाना है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर ए का मान आया कितना आठ सौ सड़सठ बराबर, और उसके बाद बी का मान है ना ये दो सौ पचपन और गुणित तीन और प्लस आर का मान यानी शेषफल कितना है एक सौ दो। अब जब आप इसको आप भाग दोगे, देखो यहाँ पे है ना, सबसे पहले मैं एक बात और बता दूं, देखिए ये आपका होता है ए का मान है ना, ये होता है बी और ये होता है आपका क्यू का मान और ये जो होता है ये आर का मान होता है, ठीक है। चलिए तो अब क्या करोगे, यहाँ पे ये मान दर्शाते चला जाना है और हमेशा क्या हो रहा है, यहाँ पर एक चीज़ देख रहे होंगे, ये मान देखिए यहाँ आ गया और ये मान देखिए यहाँ आ गया। कहने का मतलब है कि आर जैसो बी हो सकता है, है ना, और बी जैसो ए हो सकता है मान, क्योंकि जब ये आगे चलते चला जाएगा तो देखिए आर क्या बन गया, ये बी का मान बन गया, जैसे यहाँ बी था, अब ये पहले तो आर था लेकिन अब क्या हो गया, ये बी का मान हो गया, तो बी के जगह पे लिख दी, ये जो है सो पहले बी था और बी अब क्या हो गया, यहाँ पर आ गया ए के जगह पर, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से जब आप इसी तरह से आप आगे हल करते रहोगे तो हल करते करते कुछ इस प्रकार से आगे बढ़ते चला जाएगा और आगे बढ़ करके आपके सामने जो आएगा आपका शेषफल शून्य ना हो जाए, है ना, तब तक इसको हल करते रहना। और जैसे ही शेषफल शून्य आया तो जो आपका बी का जो मान होगा वही आपका क्या होगा, मौसों का आंसर होगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि अतः शेषफल आर बराबर शेषफल जो है सो जीरो आ गया, इसलिए मौसो बराबर कितना हो जाएगा इक्यावन आंसर, ठीक है। तो समझ में आ चुका होगा। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर कि सिद्ध करें कि रूट अंडर सेवन एक अपरिमेय संख्या है। देखिए यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा दूसरी स्टाइल में मैं बता रहा हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा लंबा प्रोसेस होता है, है ना, और ये दो नंबर में पूछा जाता है, दो अंकीय प्रश्न है ये। तो यहाँ पर कुछ मैं आपको कुछ शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है। उस ट्रिक का अप्लाई करके आपको प्रश्न छोड़ना नहीं, आपको एग्जाम में बना ही देना है। कैसे बनाओगे ये देखिए कि माना कि रूट अंडर सेवन है ना, रूट अंडर सेवन सेवन एक परिमेय संख्या है। हालांकि ये तो है अपरिमेय ही, लेकिन इसको मान लेना है थोड़ा, है ना, उसका उल्टा, यानी कि परिमेय संख्या। और परिमेय संख्या जानते हो, जिस संख्या को पी बटे क्यू के रूप में लिखा जाए उसे परिमेय संख्या कहते हैं। तो जब इसे परिमेय संख्या मान ही लिए हो तो आपको क्या करना है, इसको पी बटे क्यू के बराबर कर देना है, है ना। और यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ लिख देना है जहाँ की पी बटे क्यू बराबर आर, यानी कि पी बटे क्यू को आप आर भी लिख सकते हो, ऐसा आपको थोड़ा सा यहाँ पे दर्शा देना है। तो अब क्या हो जाएगा, यहाँ रूट अंडर सेवन बराबर पी बटे क्यू का आप यहाँ पर आर मान लिए हो तो हो जाएगा आपका आर बराबर रूट अंडर सेवन। आपको थोड़ा सा नीचे कुछ कुछ शब्द सिर्फ लिखना है कि जहाँ पी और क्यू धन पूर्णांक है, जहाँ है ना, एवं पी क्यू में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। यदि आर एक परिमेय संख्या है, यानी ये जो सो परिमेय संख्या है, तब जैसो क्या होगा, रूट अंडर सेवन भी एक परिमेय संख्या होगा, है ना। लेकिन रूट अंडर सेवन एक परिमेय संख्या नहीं है। जैसा कि आप जान रहे हैं कि रूट अंडर सेवन क्या है, एक परिमेय संख्या नहीं है, इसलिए यहाँ पे आर देना है, इसलिए आर भी एक परिमेय संख्या नहीं होगी। फिर आगे लिखना है आपको कि क्योंकि क्योंकि रूट अंडर सेवन जो है एक परिमेय संख्या नहीं है बल्कि अपरिमेय संख्या है, ठीक है, इसीलिए हमारी मान्यता गलत सिद्ध हुई। यानी कि जो आप यहाँ पर मान रहे थे यहाँ पे ऊपर में कि माना कि रूट अंडर सेवन एक परिमेय संख्या है, ये अब क्या हो गया, गलत सिद्ध हो, यहाँ पर लिखना है, इसलिए हमारी मान्यता गलत सिद्ध हुई है, अतः रूट अंडर सेवन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पर। अगला प्रश्न आपके सामने है, देखिए ये वही प्रश्न है, तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है मान कि सिद्ध करें कि root three root under two एक अपरिमेय संख्या है। चलिए इसको कैसे बनाएंगे, सबसे पहले आपको मान लेना है कि माना कि थ्री रूट अंडर टू एक परिमेय संख्या है। यदि ये परिमेय संख्या होगी तो ये पी बटे क्यू के रूप में बराबर होगी, तो रूट अंडर टू यहीं रह गया और ये जो सो तिरछा गुना हो गया तो हो गया पी बटे थ्री क्यू। अब यहाँ पर आपको लिखना है जहाँ पी और क्यू एक धन पूर्णांक है एवं पी क्यू में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, यदि p बटे थ्री क्यू एक परिमेय संख्या है तब रूट अंडर टू भी एक परिमेय संख्या होगी। यदि ये क्या है, परिमेय संख्या है तो ये भी परिमेय संख्या होगी। फिर देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, लेकिन रूट अंडर टू एक परिमेय संख्या नहीं है, इसीलिए p बटे थ्री क्यू भी एक परिमेय संख्या नहीं होगी, क्योंकि थ्री रूट अंडर टू एक अपरिमेय संख्या नहीं बल्कि परिमेय संख्या है, इसलिए हमारी मान्यता गलत सिद्ध हुई, अतः root under three root under two एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिए कुछ इस प्रकार है। अगर ये ऐसा दे रखे मान आपको बनाना उसी प्रोसेस में है, माना कि चार माइनस रूट अंडर पाँच एक परिमेय संख्या है, तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे। ये रूट अंडर ये जो चार है, चार यहाँ रह गया और पी बटे क्यू प्लस में था इधर, इधर माइनस में आ गया, और ये माइनस में था रूट अंडर पाँच तो इसको इधर कर दिए बराबर से, तो ये हो गया आपका प्लस में रूट अंडर पाँच। अब बस आपको कुछ नहीं करना, आपको वही भाषा का प्रयोग करना है कि जहाँ पी और क्यू एक धन पूर्णांक है एवं पी क्यू में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, यदि चार माइनस है ना ये वाला जो यहाँ पर था आपका, पहले एक बार इसको लिखेंगे फिर एक बार इसको लिखेंगे, ठीक है। चलिए यदि चार माइनस पी बटे क्यू एक परिमेय संख्या है तब रूट अंडर पाँच भी एक परिमेय संख्या होगी, लेकिन रूट अंडर पाँच एक परिमेय संख्या नहीं, इसलिए इसलिए जैसे इतना भी एक परिमेय संख्या नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि क्योंकि चार माइनस रूट अंडर पाँच एक परिमेय संख्या नहीं है बल्कि अपरिमेय संख्या है, इसलिए हमारी मान्यता गलत सिद्ध हुई, अतः चार माइनस रूट अंडर पाँच एक अपरिमेय संख्या है। अगला प्रश्न आपके सामने है कि दिखाइए कि एक धनात्मक विषम पूर्णांक चार क्यू प्लस वन या चार क्यू प्लस थ्री के रूप में होता है। माना कि एक ए एक धन पूर्णांक है, ठीक है, तो यूक्लिड के भाग लेमा से ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ शून्य जो है सो क्या है, आर से आर से क्या है, छोटी है और बड़ी बराबर भी है, और बी जो है सो क्या है, आर से, बी जो है सो आर से क्या है, बड़ा है, ठीक है ना। तो अब देखिए इसको आप थोड़ा सा समझिए, यहाँ पर देखिए जब आप किसी संख्या में भाग देते हो, जैसे कि मान लीजिए हम दो से दे रहे हैं सात में भाग, ठीक है, तो दो से तीन बार में जाएगा ये दो तिया छः है ना, एक बचेगा शेष। तो देख रहे हैं इसको बोलते हैं हम ए, इसको बोलते हैं क्या बी, और इसको बोलते हैं क्यू, और इसको बोलते हैं आर, ठीक है। तो हमेशा क्या होता है, ये जो जीरो आया है यहाँ, है ना, ये आर जो है सो क्या होता है, कभी जीरो भी आता है और कभी अगर पूरा ये कट जाता है ना, यहाँ यदि मानिए एक जगह पर आठ होता तो ये तो पूरा कट के जीरो हो जाता क्या आर का मान, तो यहाँ पर तो नहीं कटा है तो एक आया शेषफल। तो कभी कभी क्या होती है कि जो जीरो है ना वो आर के बराबर भी आता है कभी, और कभी जो सो आर का जो मान आता है वो शून्य से बड़ा भी होता है, जैसे कि देखिए यहाँ शून्य से बड़ा हो गया तो वही यहाँ पर कहता है। और बी जो सो हमेशा क्या होता है, आर से बड़ा होता है ना, आर से क्या होता है, हमेशा बड़ा होता है। तो वही दर्शा रहा है यहाँ पर कि आर का जो मान होगा है ना, क्या होगा, बी से क्या होगी, छोटी होगी, ठीक है ना। चलिए तो चीज़ें समझ में आ गया। तो देखिए अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आपके सामने कि b बराबर चार, ये देखिए यहाँ पर जैसा कि प्रश्न से ही समझना है आपको, b के जगह पर क्या लिखा हुआ है, बी क्यू प्लस आर होता है ना, आर के जगह पर तीन है, b के जगह पर क्या है, चार है। तो यहाँ वही लिखना है आपको कि b बराबर चार, तो a बराबर चार क्यू प्लस आर हो गया, ठीक है। चलिए तो जहाँ ये आपके सामने है कि जीरो जो है सो क्या है, ये आर से छोटी है और बराबर भी होती है, है ना। और यहाँ पर देखिए सिर्फ यही होगा, है ना, चार जैसो क्या है, चार जैसो आर से बड़ा है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि आर बराबर जो सो ये आपका जीरो भी होगा, एक भी होगा, दो भी होगा और तीन भी होगा, ठीक है। चलिए अब समीकरण में है ना, एक में आर का मान बारी बारी से रखने पर, ठीक है, तो समीकरण एक जो आपके सामने था ऊपर में, उस समीकरण पर इसका मान रखेंगे हम, आर के जगह पर पहले वन रखेंगे, है ना, उसके बाद जो सो फिर इसका मान ये आ जाएगा, फिर जो सो ये आपका आर का मान पहले जीरो रखेंगे, फिर वन रखेंगे, है ना, उसके बाद दो रखेंगे, उसके बाद फिर तीन रखेंगे, ठीक है ना। अब देखिए अंत में आपको यहाँ पर प्रश्न जो जैसा कह रहा था, है ना, कि दिखाइए कि एक धनात्मक विषम पूर्णांक चार क्यू प्लस वन और चार क्यू प्लस तीन के रूप में होता है या नहीं। तो देखिए चार क्यू प्लस वन तो आ गया मेरा, है ना, और चार क्यू प्लस तीन भी देखिए आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि अतः एक धनात्मक विषम पूर्णांक चार क्यू प्लस वन या चार क्यू प्लस तीन के रूप में होता है, जहाँ क्यू एक धन धनात्मक पूर्णांक है, ठीक है। इस प्रकार से आपको प्रूफ लिख देना है। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न आपके सामने है कि दिखाइए कि किसी धन पूर्णांक का वर्ग चार एम या चार प्लस चार एम प्लस वन के रूप का होता है। तो ठीक उसी प्रकार बनाना है कि माना कि एक धन पूर्णांक है तो यूक्लिड के भाग लेमा से ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ ये लिख देना आपको बी बराबर चार रखने पर, ठीक है। फिर जैसो समीकरण एक बना लो इसको आप, इसके बाद जैसो जहाँ लिखना है फिर आपको अर्थात आर बराबर क्या हो जाएगा जीरो एक दो तीन। अब समीकरण एक में आर का मान बारी बारी से रखने पर जो समीकरण यहाँ पर है आपका, ये जो आर का मान जो है ये समीकरण पर, इस समीकरण पर आपको रखना है बारी बारी से रखकर, है ना, दोनों पक्षों में वर्ग करने पर, ठीक है। इन बातों के ऊपर ध्यान रखें क्योंकि आपको वर्ग करने पर बोल रहा था, तो यहाँ पर देखिए आपको रखना है मान और उसके बाद वर्ग करना है। वर्ग करने पर कुछ इस प्रकार आएगा, यहाँ पर आपको चार का कॉमन ले लेना है, है ना। इसके बाद आपको जो ये मान है इसका मान मान लेना है एम। इसके बाद फिर क्या हो जाएगा ये चार, है ना, ए स्क्वायर यानी वर्ग का करने पर बोल रहा था तो चार एम आ गया। ठीक उसी प्रकार आगे भी आपको करते जाना है, है ना। जब आप आगे हल करोगे इसको तो हल करने के बाद देखिए यहाँ पे आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर ये आपको बैठेगा, ठीक है ना। तो आगे जब हल करोगे तो ये भी आपका आ जाएगा चार एम प्लस वन। तो यही तो बोल रहा था कि चार एम और चार एम प्लस वन रूप का होता है, तो हाँ होता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आ गया वर्ग करने पर चार एम और यहाँ पर आ गया आपका चार एम प्लस वन, है ना। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि अतः किसी धन पूर्णांक का वर्ग चार एम या चार एम प्लस वन रूप का होता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अभाज्य गुणनखंड प्रक्रिया से छियानवे और चार सौ चार का मासा यानी कि एच सी एफ निकालें, ठीक है ना, और फिर एच सी एफ की सहायता से एल सी एम निकालें, ठीक है। तो सबसे पहले गुणनखंड आप कर दोगे, गुणनखंड करने के बाद जब गुणनखंड करोगे तो गुणनखंड करने के बाद फिर आप क्या करोगे, उन सभी मानों को यहाँ पर रखना है और उसके बाद आपको मौसो निकाल लेना। मौसो क्या होता है, देखिए दोनों में जो मिले है ना, यहाँ दो मिल गया, फिर यहाँ भी देखिए दो दो मिल गया, तो यहाँ दो लिख देंगे। उसके बाद एक एक मिल रहा है, बाकी और कोई संख्या नहीं मिल रही है दोनों में, तो दो दूना चार हो गया आपका मौसो। तो मौसो बराबर हो जाएगा पुनः प्रश्न से है कि लौसो बराबर संख्याओं का गुणनफल बटे मौ, तो संख्या का गुणनफल यहाँ कर देंगे, मौसो का आंसर जो आया था आपका चार, वो चार रख देंगे यहाँ पर, और उसके बाद जब हल करोगे तो आ जाएगा नौ हज़ार छः सौ छियानवे, ठीक है।
तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कर बताएं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।